Oppo mobile Volte setting. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप भी यूज़ करते हैं ओप्पो का फ़ोन और यहाँ पर अगर आपका वोल्टी का ऑप्शन शो नहीं होता है या फिर अगर आप यहाँ पर वोल्टी का ऑप्शन इनेबल करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, आइए जानते हैं। तो यहाँ पर उसके लिए सबसे पहले आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन कर लीजिए। तो यहाँ पर हम सेटिंग्स को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद आप एक ऑप्शन देख सकते हैं यहाँ पर dual SIM and cellular network का, इस पर टच कर दीजिए। और टच करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा सिम सिलेक्शन का, सिम वन या फिर सिम टू। तो यहाँ पर आप जिस भी सिम का नेट यूज़ करते हैं उस सिम को सेलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ पर हम सिम वन का नेट यूज़ करते हैं तो सिम वन पर टच कर देते हैं। टच करने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा इनेबल का, इसे चालू रखिए। उसके नीचे आप देख सकते हैं डेटा रोमिंग का ऑप्शन है, आप इसे ऑन कर दीजिए। और ऑन करने के बाद एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा वोल्टी कॉल्स का, तो वोल्टी कॉल्स को इनेबल कर दीजिए। लेकिन यहाँ पर आपका वोल्टी का ऑप्शन जब ही आएगा जब यहाँ पर आपको एक प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप का ऑप्शन मिलेगा, इस पर टच करिए और ऊपर आपको फोर जी वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। अगर आपके फ़ोन में एल टी ई दे रखा है तो एल टी ई सेलेक्ट कर सकते हैं आप। तो जो फर्स्ट ऑप्शन है उसे सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद एक ऑप्शन आप देख सकते हैं एक्सेस पॉइंट नेम, इस पर टच करना है आपको। नीचे रीसेट का ऑप्शन आ जाएगा, रीसेट पर टच कर दीजिए। यहाँ पर रीसेट एक्सेस पॉइंट्स पर आपको टच कर देना है, ये रिस्टोर होने लगेगा। तो कुछ सेकंड्स का वेट कर लीजिए। तो यहाँ पर आप अपने मोबाइल को उसके बाद रीस्टार्ट कर लीजिए। तो यहाँ पर हम रीस्टार्ट भी कर लेते हैं। तो इस तरह से आप अपने मोबाइल को एक बार रीस्टार्ट कर लीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं रीस्टार्ट करने के बाद हमारे फ़ोन में वोल्टी का ऑप्शन आ चुका है। तो इस तरह से आप भी ये सेटिंग्स कर सकते हैं। और अगर ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करें।